Hello students, आज हम बात करने वाले हैं होमोलैप्टिक और हेट्रोलैप्टिक कॉम्प्लेक्सेस के बारे में तो कॉम्प्लेक्सेस क्या होते हैं? कॉडिनेशन कॉम्प्लेक्सेस दिना कहा जाता है उसमें एक मेटल एटम होता है बीच में जो कि मेटल एटम आयन है और आयन भी कौन सा, कैट आयन है, मतलब positive charges के उपर, ठीक है कितना positive charges है, बाहर जो charges वो इसका ही है, 3 positive charges, ठीक है, इसको कुछ जो groups हैं वो क्या करेंगे, electron pair donate करेंगे, NH3 ने इसको electron pair donate करके रखे हैं, कितने, हर एक NH3 के लिए 2 electrons, मतलब एक pair donate होता है, और उसी को हम क्या बोलते ह ठीक है, तो ऐसे 6 NH3 हैं, इसलिए 12 electrons को वाल्ट के पास गए होंगे, ठीक है, अब यहाँ पर इसलिए NH3 को हमने क्या बोला, donor बोला, ligand कहा जाता है जिसको, ठीक है, यह ligands mostly cationic या neutral होते हैं, मतलब positive charge या बिना charge के होते हैं, कभी-कभी anionic हो सकते हैं, जैसे chlorine है यहाँ पर, बट वो इसकी दूसरी valency को भी fulfill करता है, इसलिए charge reduce हो रहा है याँ पर, ठीक है, अब यह donor अगर एक ही तरह के हों, जैसे सिर्फ NH3 हैं, तो इसको क्या बोलेंगे हैं, हम हिट्रोलेप्टिक टाइप of complex बोलेंगे, तो इस वास दिए बिएं हमोलेप्टिक अ हमोलेप्टिक अग्रोलेप्टिक अग्च्छिस, थानकु याँ